हेलो दोस्तों क्या सब सब्सक्राइब तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max के बारे में कि इनके अंदर आपको HyperOS का जो अपडेट हो देखने को मिलेगा कि नहीं तो जानने के लिए आप इस वीडियो को एंट तक देखते रहो और ऐसा के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों आप लोग को बताओ कि जो Redmi Note 10 है Redmi Note 10 Pro है Redmi Note 10 Pro Max से काफी जादा फेमस डिवाइसेस हैं डिवाइसेस काफी जादा फेमस आपको मिलने थे देखने को तो पुराने भी काफी जादा हुचके लगबाओ आलमोस झो इनको ठाय साल से तीन साल होने वाला हैं डिवाइसेस को लॉंज होय हों अंडिया के अंदर बाकी जुडिवाइसेक अदर भी चलता है और यो में चाहरे परा आप झालता है और एड्वाइस आ छो आपडेइट मिलने त्वाईमस देश्तों ह मिलते हैं आपको आपको 3 एंडोट के टीड्स मिलते या फिर कई सथे लिपैश के नर एनट भी आपको मिलते हैं कि एक आप्डीड मिलत है और यहां पर रोड्री मेंक् सर्म जो इन्द 11 के साथ लांज हो कि ये जो है 20 से 21,000 के बीच में ये लॉंच होए थे तो ये मिड रेंज के अंदर आते हैं तो इनके अंदर जो है अपडेट आ चुके है तो Android के अपडेट्स मैंने आपको शुरात में तीन मुला लेकिन हाँ ये इनके अंदर दो Android के अपडेट्स आ चुके है 13 और 12 इसको अल आपको अपडेट्स मिल जाए बेस्ट और अंड़ोड 13 इसके अंदर आपको कोई भी Android 14 वगर अपडेट्स नहीं मिलेगा हो सकता है यह सा 50 से 40 परसंट चांस है कि इनके अंदर आपको अपडेट्स मिल जाए Android का नहीं श्रीप हाइबर वस का हाइपर वसको जो है श्रीप ह हो सकता कि इनके अंदर आपको अपडेट्स मिल जाए उसके बाद इनके अंदर कोई भी अपडेट्स नहीं आएंगे फीचर में MIUI है फिर जो भी आएगा उसके अंदर आपको हो सकता की अपडेट्स ना मिले नए OS के बाद थोड़ी वहाइस का पुराने हो चुका है इसके कुछ ऐसा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो मैं आपको उसको solution बता दूंगा या अगर आपको कोई question पूचन है तो आप मुझे comment कर सकते हो मैं आपको उसको solution बता दूंगा